मेरे प्यारे देश्वाश्यों नमस्कार इस वर्ष बारिस की अच्छी शुरुवात हुई है हमारे किसान भाईयों बहनों को खरीब की बुवाई करने में अवश्य मदद मिलेगी और एक खुशी की बाद मेरे ध्यान में आई गी और मुझे बड़ा आनंद हुआ हमारे दलहन की और तिलहन की पल्सिस की और विल शीट्स की बहुत कमी रहती हैं गरीब को दलहन चाहिए खाने के लिए सब्जी वगरे में थोड़ा तेल भी चाहिए गरीरे खुशी की बात है कि इस बार जो बुवाई हुई है उसमें दलहन में करीब करीब पचास प्रतिशत मेरे किशान भाई भेहनों को इसलिए सविशेश बढ़ाई देता हूं उनका बहुत अविनंदन करता हूं मेरे प्यारे देशवासियों 26 जुलाई हमारे देश के इतिहास में कारगिल विजय दिवस के रूप में अंकित है देश के किसान का नाता जमीन से जितना है उतना ही देश के जवान का भी है कारगि युद में हमारा एक एक जवान सो सो दुश्मनों पर भारी पड़ा अपने प्राणों की परवा नह करके दुश्मनों की कोशिशों को नाकाम करने वाले उन वीर सैनिकों को शत शत नमन करता हूं करगिल का युद केवल सिमा उपर नहीं लोगदान था यह युद नमातां और बहनों की ने लड़ा जिनका जवान बेटा या भाई करगिल में दुस्मनों से लड़ रहा था उन बेटियों ने लड़ा जिनके हाथों से अभी पिहर की महदी नहीं उतरी थी पिता ने लड़ा अपने जवान बेटों को देखकर दुनिया में सर उठाकर बात कर पाता है और इसलिए आज कारगेल विजय दिवस पर इन सभी हमारे सेनानियों को मेरा शत्र शत्र प्रणाम 26 जुलाई एक और दर्ष्टी से भी मैं जरा महत्वपुण मानता हूँ क्योंकि 2014 में हमारी सरकार बनने के बाद कुछी महिनों में 26 जुलाई को हमने माय गौव को प्राणम किया था लोग तंत्र में जनभागी दारी बढ़ाने का हमारा संकल्प जन जन को विकास के कारे में जोड़ना और मुझे आज एक साल के बाद ये कहते हुए खुशी है करीब दो करोड़ लोगों ने माय गौव को देखा करीब करीब साड़े पांच लाख लोगों ने कॉमेंट्स किये और सबसे ज्यादा खुशी की बात ये है कि पचास हजार से ज्यादा लोगों ने पीएमो एप्लिकेशन पर सुझाव दिये उन्होंने समय निकाला माइंड एप्लाई किया इस काम को महत्वपुन माना और कैसे महत्वपुन सुझाव आए कानपूर से अखिलेश वाचपई जी ने एक अच्छा सुझाव भेजा था कि विकलांग व्यक्तियों को रेलिवे पाने के लिए वही कठिना यह जहलनी पड़े कितना उचीत है अब यह तो बात छोटी है लेकिन ना कभी सरकार में किसी को ध्यान आया ना कभी इस पर सोचा गया लेकिन भाई अखिलेश वाचपई के सुझाव पर सरकान ने घंबिरता से विचार किया और आज हमारे विकल पर बहुत ही सकारात्मक सुझाव आते हैं शासन व्यवस्ता में एक नई फ्रेश एर का अनुभव होता है एक नई चेतना का अनुभव होता है इन दिनों मुझे माई गाउव पर यह भी सुझाव आने लगे हैं कि मुझे 15 अगस को क्या बोलना चाहिए चेन्ने से सुचीत पर बहुत राग्वचारी उन्होंने काफी कुछ सुझाव बेज़े हैं बेटी बचाव बेटी पढ़ाव पर बोलिए एक लिन गंगा पर बोलिए स्वचे भारत पर बोलिए लेकिन इससे मुझे विचार आया क्या इस बार 15 अगस को मुझे क्या बोलना चाहिए कि आप अच्छा विचार है कि 15 अगस के मेरे भाषन को जनता जनारदन से सुझाव लिए जाए मुझे विश्वास है कि आप जुरूर अच्छे सुझाव बेजेंगे एक बात की और मैं अपनी चिंता जताना चाहता हूं मैं को उपदेश देना नहीं चाहता हूं और नहीं मैं रा दुर्घटना के दरश्य पर मेरी नजर पड़ी और दुर्घटना के बाद वह स्कूटर चालक दस मिनिट तक तडबता रहा उसे कोई मदद नहीं मिली वैसे भी मैंने देखा है कि मुझे कई लोग लगातार इस बात में लिखते रहते हैं कि आप रोड सेप्टी पर कुछ बोलिये लोगों को सचेत किजिये बैंगलूर के होशा कोटे के अक्षय हो पूणे के अमई जोशी हो करना रखके मुर्बिद्री के प्रसंदा काकूंजे हो इन सबने और काफी लोगों के हैं नाम मैं सब के नाम तो नहीं बता रहा हूं इस विशे पर चिंता जताई है और जब आकड़ों की तरफ देखते हैं तो रुद्ध हिल जाता है हमारे देश में हर मिनिट एक दुरगटना होती है दुरगटना के कारण रोड एक्सिडेंट के कारण हर चार मिनिट में एक मृत्य होती है और सबसे बड़ी चिंता का विशय ये भी है करीब करीब एक तिहाई मरने वालों में 15 से 25 साल की उमर के नौजवान होते हैं और एक मृत्य पूरे परिवार को हिला देता है शासन को तो जो काम करने चाहिए वो करने ही चाहिए लेकिन मैं माबाप से गुजारिश करता हूं अपने बच्चों को चाहिए टू विलर चलाते हो या फोर विलर चलाते हो सेप्टी की जितनी बाते हैं उस पर जरूर ध्यान देने का माहूल करिवार में भी बढ़ाना चाहिए कभी कभी हम ऑटो रिक्षा पर देखते हैं पीछे लिखा होता है पापा जल्दी घर आ जाना पढ़ते हैं तो कितना टची लगता है और इसलिए मैं कहता हूं इस बात सही है कि सरकार ने इस दिशा में काफी नए इनिसिटिव लिए हैं रोड सेप्टी के लिए चाहिए ए इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए रोड ट्रांसपोर्ट और सेफ्टी बील हम लाने जा रहे हैं आने वाले दिनों में नेशनल रोड सेफ्टी पालिशी और रोड सेफ्टी एक्षन प्लान का इंप्लिमेटेशन करने के दिशा में भी हम कई महत्वपूर्ण कदम हम उठाने क्लिए सोच रहे हैं एक और प्रोजेक्ट हम ले हैं आगे चल्के इसका विस्तार भी होना वाला कैशलेश ट्रिट्मेंट गुडगाओं जैपूर और वडुद्रा वहां से लेकर के मुंबई राची रडगाओं महुलिया राजमार्गों के लिए हम एक के नहीं क्या से कौन देगा को निसी चिंदा चोड़ करके एक बार रोड एक्सिppen्ट में जो गहल है उसका उत्तंतम से सेवा कैसे सारवार कैसे मिले हैं उसको हम प्रात्मिक्ता दे रहे हैं देश्वर में हाथसों के सब्श्arf में जानकारी में देने करे लिए टोल फ्री 100 13 अथरी नमबर iIV की ववस्ता यह सारी बाते लिकिन यह सारी चीजें एक्सिडेंट के बात की एक्सिडेंटन नहीं इस लिए को था हम सब में एक एक जान बहुत ही होती है कि जीवन बहुत प्हारा होता है उस कभी कभी मैं कहता हूं कर्म चारी कर्म योगी बने पिछले दिनों कुछ घटनाय मेरे ध्यान में आई मुझे अच्छा लगा कि मैं आप से बात करूं कभी के बाहर नोक्री करते करते इंसान ठक जाता है और कुछ सालों के बाद तो ठीक है तन्खा मिल जाता है काम कर लेंगे यही भाव होता है लेकिन मुझे पुछले दिनों रेल्वे के कर्मचारी के विश्व में जानकारी मिली हैं नागपुर डिवीजन में बिज़े बिसवाल करके ठीटी है अब उनको पेंटिंग का शौक है अब वो कहीं पर भी जाके पेंटिंग कर सकते थे लेकिन उन्होंने रेलवे को ही अपना आराज्यमाना और वे रेलवे में नोक्री करते हैं और रेलवे के ही सम्मदित भिन भिन द्रश्यों का पेंटिंग करते रहते हैं उनको एक आनद मी मिलता है और उस काम के अंदर इतनी रूची बढ़ जाती है मैं बड़ा यह उधारन देखकर का अच्छा लगा कि अपने काम में भी कैसे प्राणप तत्व लाया जा सकता है अपनी रूची अपनी कला अपनी क्षमता को अपने कारे के साथ कैसे जोड़ा ज जरूर होगी और भी मेरे ध्यान में बात आई मद्य प्रदेश के हर्दा जिले के सरकारी अधिकारियों की पूरी टीम पूरी टोली ने एक ऐसा काम शुरू किया जो मेरे मन को छूग गया और मुझे बहुत पसंद है उनका काम उन्हाने शुरू के ऑपरेशन मल युद्ध अब कोई उसका सुनते उनको लगे का कुछ और ही बात होगी लेकिन मुल बात यह है कि उन्होंने स्वच भारत अभ्यान को एक नया मोड दिया है और उन्होंने पूरे जिले में एक अभ्यान चलाया है ब्रदर नंबर बन यानि वो सबसे उत्तम भाई जो अपनी बहन को र खुले में कहीं माताओं बहनों को सौच न जाना पड़े यह काम रक्षाबंधन के परवपरव कर रहे हैं देखिए रक्षाबंधन का अर्थ कैसा बदल गया मैं हर्दा जिले के सरकारी अधिकारियों के पूरी टीम को बहुत बहुत बदाई देता हूं अभी एक समयतार मे गाओं के लोगों ने पिछले कुछ महिनों से कोशिश करके टाइलेट बनाने का अभियान चलाया और अब उस गाओं में किसी भी व्यक्ति को खुले में सौच नहीं जाना पड़ता है यह तो उन्होंने किया लेकिन जब पूरा काम पूरा हुआ तो पूरे गाओं ने जैस माज जीवन में मुल्य कैसे बदल रहे हैं जन्मन कैसे बदल रहा है और देश का नागरी देश को कैसे आगे ले जा रहा है इसके यह उत्तम मुदारण मेरे सामने आ रहे हैं मुझे भाविश्ट डेका गुहाटी से लिख रहे हैं नौर्थ इसके सवालों के समद में बसे नौर्थ इसके लोग एक्टिव भी बहुत हैं वो काफी कुछ लिखते रहते हैं अच्छी बात हैं लेकिन आज खुशी से उनको कहना चाहता हूं कि नौर्थ इसके लिए एक अलग मिनिस्ट्री बनी हुई है जब अटलवय रिवाजपाई जी प्रधान मंतरी थे तब एक प्रयास अने वाले इस दिनों में नागरिकों से बाते करेंगे, समच्याओं को सुनेंगे, समच्याओं का समाधान करने के दिशा में भारत सरकार को जो करना है उसको भी करेंगे, यह प्रयास आने वाले इस दिनों में बहुत अच्छे परणाम लाएगा, और जो अधिकारी जाकर के आते हैं, उनको भी लगता कितना सुन्दर प्रदेश अच्छे लोग अब इस इलाक्यों को विक्सित करके ही रहना है उनकी समस्यों का समाधान करके ही रहना है इस संकल्ब के साथ लोटते हैं तो दिल्ली आटे के बाद भी अब उनको वहां की समस्यों को समधना भी बहुत सरल हो गया है तो एक अच्छ करते हैं कि मार्ज मिशन की सभलता का हमें आनंद होता है अब पिछले दिनों भारत ने पिए सेल्वी सी ट्विंटी एट ने यूके के पांच सेट्रलाइड लॉंच किये भारत ने अब तक लॉंच किये हुए यह सबसे जादा हैवी बिएट सेट्रलाइड लॉंच कि यह पीड़ी से गर बात करते हैं और उनको पूछे कि आप आगे क्या बनना चाहते हो तो सो में से बड़ी मुश्किल से एकात कोई स्टूडन मिल जाएगा जो यह कहेगा मुझे साइंटिस्ट बनना है साइंस के प्रती रुजान कम होना यह बहुत चिंतक अभिशा है साइंस एं टेक्लोलोजी एक प्रकार से विकास का डियने है हमारी नई पीड़ी साइंटिस्ट बनने के सपने देखें रिसर्च इनोवेशन में रूची लें उनको प्रुच्छान मिलें उनकी क्षमताओं को जाना जाए एक बहुत बड़ी हावशक्ता है अभी भारत सरकार के मानव स समसाधन मंत्राले ने एक राष्ट्री आविशकार अभियान शुल किया है हमारे राष्ट के पूर्व राष्ट्पति डॉक्टर कलाम जी ने इसका आरम किया है इस अभियान के तहट आयाई टी एनाई टी सेंट्रल और स्टेट युनिवरसिटी एक मेंटर के तौर पर जह कि आगे बढ़े हो तो आप भी तो कभी सब्ता में दो चार घंटे अपने नद्दिक की किसी स्कूल कालेज में जाकर के बच्चों से जुरूर बात कीजिए आपका जो अनुभव है आपकी शक्ति हैं वो जुरूर इन नई पीड़ी को काम आएगी हमने एक बहुत बड़ा हैं ओड़ा उठाया है कि हमारे देश के गाउं को चौबीस गंटे बिजली मिलनी चाहिक नहीं मिलनी चाहिए काम काधीन है लिकिंग करना है अग्illar धार्ट कर दिया है ओनने वाले वर्शों में हम गाउंको 4-25 विजली प्र आपता हो घा के बच्चों को भी अऀक्षा की में पढ़ना हो तो दूसरे जाना पड़ता है जो लब शहरों को मिलना चाहिए गरीब के घर तक जाना चाहिए और इसलिए हमने प्रारम किया है मैं जानता हूं इतना बड़ा देश लाखो गाओं दूर दूर तक पहुंच रहा है घर घर पहुंच रहा है लेकिन गरीब के लिए ही तो दोड़ना है हम इसको करेंगे आरम कर दिया है जुरू करेंगे आज मन की बात में भाती भाती की बाते करने का मन कर गया एक प्रकारत है हमारे देश में अगस्त मेहना सितंबर मेहना तियोँहारों का इवसर रहता है देशले तियोँहार रहते हैं मैरी आप सब को बहुत बहुत शूक од junt 15 अगस के लिए आप जुरूर मुझे सुजाव भेजिए आपके विचार मेरे बहुत काम आएंगे बहुत बहुत धन्यवाद